Prenatal Development in Human, the second trimester. First the contents, second trimester and the major events of second trimester. The second trimester. Student, जैसे आपने कहा कि जो overall nine months of human development जो है इसको हम थ्री थ्री मंथ्स के जो है वो डिफरेंट जो स्टेप्स में डिवाइड करते हैं। First three months are the first trimester and the second three months mean month number four, five and six, they are the second trimester. What are the events taking place here? तो जो हमारे पास सेकेंड ट्राइमेस्टर है, अगर वीक्स में अगर हम इसको देखें तो ये फोर्टीन वीक से लेकर ट्वेंटी सेवन वीक तक जाता है। सो, कौन कौन से इवेंट्स होते हैं स्टेज के ऊपर? मोस्ट ऑफ the organs उनकी फॉर्मेशन जो it starts from the first trimester. ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में शुरू हो चुकी होती है, इसलिए यानी कि इंटरनेशनली भी जो, जो अक्सर जगह के ऊपर जो अबॉर्शन का रूल है उसमें यह है कि अगर डेवलपमेंट एम्ब्रियो को थ्री मंथ्स गुजर चुके हैं तो आप उसको एबॉर्ट नहीं करवा सकते हैं। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि थ्री मंथ्स में जो यंग वन है वो बन चुका होता है, उसके ऑर्गन ऑलमोस्ट वो बनने जा रहे होते हैं, उनके ऑर्गन की डेवलपमेंट शुरू हो चुकी होती है और उसको हम फीटस कहते हैं। तो अब सेकंड ट्राइमेस्टर के अंदर वो जो ऑर्गन जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर जिनकी डेवलपमेंट स्टार्ट हुई थी, अब वो आहिस्ता आहिस्ता कंप्लीट होती चली जाएगी। अगर हम एक सीक्वेंस वाइज देखें तो हम एक उसको ओवरऑल जो है एक हम वीक वाइज एक जनरल ओवरव्यू ले सकते हैं कि जैसे थर्टीन वीक जब कंप्लीट होंगे तो सबसे पहले जो यंग वन है उसकी यूरिनेशन रिलीज़ होगी और उसके जब डेफिनेटली उसके जब फ्लूइड के अंदर जाते हैं वो जो एमनियोटिक कैविटी है उसकी, उसके अंदर जब ये यूरिन रिलीज़ हो जाएगी। इसी तरह से फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर बोन्स बनना शुरू हो जाएंगी और सेकेंड ट्राइमेस्टर के जो फर्स्ट वीक है वहाँ बोन्स की ओसिफिकेशन स्टार्ट हो जाती है। ओसिफिकेशन का मतलब क्या होगा कि बोन्स जो है वो हार्ड होना शुरू हो जाएंगी। ओसिफिकेशन जो बोन्स शुरू में जो होती हैं वो कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर होते हैं, बाद में आहिस्ता आहिस्ता उसकी ओसिफिकेशन होती है। इसी से जब फोर्टीन वीक शुरू होगा तो फोर्टीन वीक के अंदर रेड ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगी। तो रेड ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन शुरू हो जाएगी, जो एम्ब्रियो है उसका सेक्स अपेरेंट हो जाएगा, वो यानी वो डॉटर है या सन है उसके बारे में बड़ा क्लियर हो जाएगा। तो इससे ये फोर्टीन वीक के अंदर ये जाकर चीज़ क्लियर हो जाएगी। सिक्सटीन वीक के ऊपर जाकर जो आइज़ हैं उनकी मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है, यानी इसका मतलब यह है कि सिक्सटीन वीक के ऊपर आइज़ बन चुकी होती हैं, now they are moving about. Seventeen week के ऊपर जाकर जो टोज़ हैं उनके ऊपर नेल आना शुरू हो जाते हैं। टोज़ समझते हैं पाँव के अंगूठा जो है उसके ऊपर नेल बनना शुरू हो जाते हैं। इस तरह से जो हार्ट है, हार्ट बीट स्टार्ट हो जाएगी। तो हार्ट सबसे पहले डॉक्टर जिस चीज़ को फील कर सकते हैं वो हार्ट बीट ही होती है। तो यहाँ फीटस जो होता है उसकी हार्ट बीट जो है वो सेकेंड ट्राइमेस्टर में स्टार्ट हो जाती है।
इस तरह से जब एट एटीन वीक आएगा तो ये वो स्टेप है जिसके ऊपर आकर यंग वन जो है वो इट कैन हियर, यानी उसके ईयर्स जो है वो मदर के अंदर जो है उसके बाकायदा सुन सकते हैं कि अब जो इन्वायरमेंट है वो क्या कर सकते हैं, उसको सुन सकते हैं। इसलिए जो डेवलपमेंटल प्रोसेस है उसमें कहा था कि मदर की न्यूट्रिशन अच्छी होनी चाहिए, इन्वायरमेंट पीसफुल होना चाहिए, ताकि जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो इससे इन्फ्लुएंस होता है, उसका इफेक्ट अल्टीमेटली जो है वो फीटस के ऊपर पड़ता है। जैसे एटीन वीक के ऊपर तो बाकायदा वो सुनना शुरू कर देता है, साउंड उस तक जो है वो पहुँचना शुरू कर देती हैं। ट्वेंटी वीक जो है, at this stage the embryo start its movement. Twenty week के ऊपर आकर एम्ब्रियो क्या करेगा, ऐसा था मूवमेंट अपनी, यानी कि फोर मंथ के एंड के ऊपर जाकर चार महीने के बाद जाकर जो डेवलपिंग फीटस है, एम्ब्रियो तो नहीं कहेंगे आप उसको, हम फीटस कह रहे हैं, तो फीटस क्या करेगा, अपनी मूवमेंट स्टार्ट करते हैं, mother can feel its movement. इस तरह से स्लीप एक साइकिल शुरू हो जाएगा। जो यंग वन अभी अपनी मदर के ही यानी कि उसके यूट्रस में है, फीटस स्टेज के ऊपर अभी है, उसमें बाकायदा जागने का और सोने का अमल जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। ट्वेंटी फर्स्ट वीक के ऊपर जाकर जो फिंगरप्रिंट्स हैं, ट्वेंटी फर्स्ट वीक के ऊपर जो बेबी है वो क्या करेगा, वो अपने जो अंगूठा है या उंगली जो है उसको बाकायदा क्या करेगा, सक करना शुरू कर देगा। तो इस तरह से इट सक्स इट्स फिंगर, उंगली चूसना शुरू कर देगा। ट्वेंटी टू वीक के ऊपर जाकर आईब्रो और हेयर जो है वो अपेरेंट हो जाते हैं। आईब्रोज यानी कि जो आंखों के बाल हैं, आईब्रोज हैं, और इसके बाद जो है वो हेयर जो है ये अपेरेंट होना, ये बाकायदा जो है वो अपीयर हो जाते हैं, बनना शुरू हो जाते हैं। इस तरह से ट्वेंटी थर्ड वीक के ऊपर आ जाकर फिंगरप्रिंट्स अपीयर हो जाती हैं, फिंगरप्रिंट्स भी हो सकती हैं, और इसके अलावा जो यानी कि पाँव का निश, जो निशान है जिसको जो हम कहते हैं कि जो तो टोज़ के प्रिंट्स और इसके अलावा जो फिंगर के प्रिंट्स होते हैं वो बाकायदा वो बनना शुरू हो जाते हैं, बन जाते हैं। ट्वेंटी सिक्स वीक के ऊपर आकर जो लंग्स हैं वो डेवलप हो जाते हैं। ट्वेंटी सिक्स वीक के ऊपर लंग्स की डेवलपमेंट हो चुकी है, लेकिन अभी उनकी जो है वो आगे फर्दर जो है वो अभी ब्रीदिंग का काम उन्होंने स्टार्ट नहीं किया हुआ। तो इस तरह से बहुत सारे ऑर्गन जो है वो सेकेंड ट्राइमेस्टर में आलमोस्ट बन चुके होते हैं।